नमस्कार, वेलकम टू माई चैनल, आज हम परवल के सबजी बनाएंगे, परवल के सबजी बनाने के लिए मैं यहाँ पे 250 ग्रम परवल लिया हूँ, अभी यहाँ पर मैं परवल को अच्छे से धो कर उसका पील निकाल रहे हूँ, परवल को दोनों सबस्ट से प्लास करके कट करना है, यहाँ पर एक आलो को छोटे-चोटे करके मैं कट करके रख दी हूँ, ग्रेवी के मसाला बनाने के लिए मैं यहाँ पर एक टामाटर, एक प्याच, दो सुखी मिर्च, जीरा और साथ से आठ काजु ली हो और इन सब को अच्छे से प्राइ कर दूँगी यह अभी अच्छे से प्राइ हो गया, अभी मैं इसको थंडा होने के लिए एक प्लेट पे निगाल दूँगी तब तक हम यहाँ पर परफल और आलू को अच्छे से प्राइ कर देंगे अभी यह दोनों हो गया, अभी हम मसाला को ब्राइड करेंगे फाइन पेस्ट होने के बाद हम एक कड़ाइड लेंगे, उसमें थोड़ा खड़ा मसाला डालेंगे मैं यहाँ पर चार से पांच काली मेर्ट से एक लांग डालचिनी और तेजबत्ता ली हूँ अभी इसमें अध्रेकर लेशन का पेस्ट डालेंगे और उसको अच्छे से बून लेंगे उसके बाद टमाटर पेस्ट का पेस्ट डालके उसको भी अच्छे से बून लेंगे अभी मसाला ओइल छोड़ रहा है तो इसी टाइम पर हम यहाँ पर हाल्दी पाउडर लाल मिर्ची पाउडर जीरा पाउडर धनिया पाउडर और थुड़ा गरम मसाला पाउडर डालके उसको अच्छे से मिस कर देंगे कर दो है सब मिक्स करने के बाद हम यहां पर थोड़ा कसरी मेती को डाल देंगे इसमें अच्छा स्मेल आएगा इसमें अभी परबल और आलो को डाल देंगे और उसको भी अच्छे से मिस कर देंगे मसाला के साथ यहां पर हम गरम पनी डालेंगे गरम पनी डालने से अच्छा टेश्ट आता है आपके हिसब से आप डाल सकते हो कितना के भी रखना है देखे आप डाल सकते हो अभी यह बनके रेडी हो गया है हम यहां पर धनिया के पत्ते डालके इसको गरम गरम साफ करेंगे आप इसको रोटी और डाइस के साथ भी खा सकते हो अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगे तो आप मुझे लाइक शेर और सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए यह यह